वीडियो में USD-INR के ऊपर एनालिसिस करेंगे कि नेक्स्ट वीक में आपको USD-INR के ऊपर क्या मूवमेंट देखने को मिल सकती है। आपका मंथली एनालिसिस है तो कहाँ पे मूवमेंट देखने को मिल सकता है, किसी को पाँच छः महीने का होल्डिंग प्लान है वो कहाँ तक टारगेट देखने को मिल सकते। तो जो ये एनालिसिस यहाँ पे करने वाला हूँ वो होल्डिंग बेस रहेगा, कोई भी intraday का रिकमेंडेशन नहीं है। आपको intraday लेवल चाहिए तो आप यहाँ पे Telegram channel जरूर ज्वाइन कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सेशन में देखोगे तो एक परसेंट का डाउनफॉल आपको देखने को मिला। इंडियन मार्केट साढ़े तीन बजे क्लोज हुआ था, वहां तक लगभग लगभग zero point seven zero percent की गिरावट देखने को मिला। और जब तक यूएस मार्केट क्लोज होता है तब तक आपको वहां पे आपको लगभग लगभग एक परसेंट का डाउनफॉल देखने को मिला। लगभग लगभग देखोगे तो zero point eight zero percent मतलब eight zero, zero point eight zero पैसा यहाँ पे गिरावट आपको देखने को मिला है। बहुत जबरदस्त सेलिंग प्रेशर देखने को मिला, काफी दिन बाद यहाँ पे आपको सेलिंग प्रेशर देखने को मिला। सेलिंग प्रेशर की सबसे बड़ी वजह आपको बताना चाहता हूँ, सिल्वर यहाँ पे आपको स्ट्रांग होते हुए देखने को मिला। सेकंड चीज यहाँ पे गोल्ड आपको स्ट्रांग होते हुए देखने को मिल रहा है। थर्ड यहाँ पे देखोगे तो इक्विटी मार्केट आपको स्ट्रांग होते हुए देखने को मिल रहा है। फोर्थ चीज देखोगे तो यहाँ पे यूरो यूएसडी है, वहां पे आपको स्ट्रांग संकेत आपको देखने को मिल रहा है। फिफ्थ देखोगे तो क्रूड ऑयल के अंदर आपको जबरदस्त बाइंग देखने को मिल रही है। तो सारे संकेत देखोगे तो यहाँ पे पॉजिटिव नजर आ रहे हैं, उसकी वजह से करेंसी मार्केट के अंदर आपको यहाँ पे गिरावट देखने को मिल रही है। और करेंसी गिरावट की वजह और एक सेकंड चीज है, आपको पता होना चाहिए कि वो अभी ओवरबॉट हो चुका है। काफी दिन से आपको देखोगे तो बाइंग आपको देखने को मिल रही है, काफी दिन से बाइंग देखने को मिल रही है। ये जो बाइंग स्टार्ट हुई थी वहां पे देख लीजिए लगभग लगभग सेवेंटी फोर डॉलर के आसपास देखोगे तो वहां से स्टार्ट हुआ था। ये बात है फरवरी दो हज़ार बाईस की बात है। फरवरी दो हज़ार बाईस से लेके अभी नवंबर चल रहा है, ऑलमोस्ट यहाँ पे देखोगे तो आठ से लेके दस महीने कंप्लीट हो रहे हैं। यहाँ पे कंटिन्यू बाय ट्रेंड चल रहा है। तो कोई भी एक जब अप ट्रेंड स्टार्ट होता है तो काफ़ी दिन तक, एक साल तक भी अप ट्रेंड रह सकता है, दो साल तक भी रह सकता है। और जब रहने की बारी आ गई है तो करेक्शन तो बनता ही है। मार्केट के अंदर जब तक करेक्शन नहीं होगा तब तक नए फ्रेशर एंट्री नहीं लेंगे। यहाँ पे देखोगे तो ऑलमोस्ट जो रैली चल चुकी है वो देखोगे तो ऑलमोस्ट यहाँ पे जो बॉटम से देखोगे सेवेंटी फोर रुपये से तो लगभग लगभग तेरह परसेंट की ज़बरदस्त बाइंग आपको देखने को मिल रहा है। अभी भी मैं बुलिश हूँ, यहाँ पे अभी भी ट्रेंड चेंज नहीं हुआ। यहाँ से बॉटम से देखोगे जहाँ से रैली स्टार्ट हुई थी वहाँ से अभी तक अभी तक यहाँ पे देखोगे तो यहाँ से ऐसे कोई भी संकेत नज़र नहीं आ रहा है कि यहाँ पे अभी भी ट्रेंड चेंज हुआ। अभी भी क्लियर कट आपको अप ट्रेंड देख रहा है। आपको यहाँ पे ट्रेंड लाइन के बेस के ऊपर भी देखोगे तभी भी आपको अप ट्रेंड नजर आ रहा है। तो क्या आगे की चाल क्या हम बाय करके चल सकते हैं और जिसके पास बाय है वो कहाँ पे अपनी एग्जिट पोजीशन कर सकते हैं। अभी भी यहाँ पे मैंने सबसे पहले मैं ट्रेंड एनालिसिस किया तो ट्रेंड लाइन के बेस के ऊपर मुझे अभी भी अप ट्रेंड नजर आ रहा है। अभी बात करेंगे शॉर्ट ड्यूरेशन की, तो शॉर्ट ड्यूरेशन में देखोगे तो इस रेंज के बीच में काफ़ी दिन तक एक होल्डिंग बना के रखी थी इसने। ये देख लीजिए, थोड़ा सा मैं झूम आउट करता हूँ आपको समझ में आएगा। तो इस रेंज के अंदर देख लीजिए काफ़ी दिन तक एक रेंज के अंदर ट्रेडिंग कर रहा था।
दायरा निकल के आ रहा है, वो दायरे के बीच में आप देखोगे तो लगभग लगभग 80 डॉलर का अपर साइड का रेंज और 79 का नीचे का रेंज, इसी एक डॉलर के बीच में लगभग लगभग इसने दो महीने यहाँ पे ट्रेडिंग किया था। उसके बाद इसने ब्रेकआउट दिया तो पीछे मुड़ के नहीं दिखा। तो जो ब्रेकआउट था वो 80 डॉलर के ऊपर था। जैसे ही वो 80 डॉलर का जो ब्रेकआउट दिया तो कम से कम यहाँ पे तीन डॉलर का आपको रैली देखने को मिला था। उसके बाद यहाँ पे अभी जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट कहाँ पे निकल के आ रहा है, ट्रेंड लाइन के बेस के ऊपर देखोगे तो 80 डॉलर के आसपास यहाँ पे एक सपोर्ट निकल के आ रहा है। हो सके ये सपोर्ट ब्रेक होता है, यहाँ पे अभी सपोर्ट के आसपास ही है। मंडे के ट्रेडिंग सेशन में ये सपोर्ट ब्रेक होता है एटी टू डॉलर का, ध्यान में रखें एटी टू डॉलर का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है एक यहाँ पे जो क्लोजिंग प्राइस हुआ है। तो आने वाले दिनों में 80 डॉलर तक आपको नीचे आते हुए देखने को मिलेगा। इसके हाई के ऊपर आपको स्टॉप लॉस लगा के ट्रेड लेना है। 83.20 के स्टॉप लॉस के साथ यहाँ पे सेल की पोजीशन आप बना सकते हो। आने वाले डाउन साइड में 80 डॉलर तक आएगा। 80 डॉलर आता है तो एक बाइंग की अपॉर्चुनिटी आपके लिए बनती है, क्योंकि इसका ट्रेंड कैसा है, ओवरऑल ट्रेंड अप ट्रेंड है। तो किसी को किसी को बाई की एंट्री बनाना है तो आप यहाँ पे 80 डॉलर आता है तो बाई की और दोबारा पोजीशन आप बाई की पोजीशन बना सकते हो। अभी आपको सेल की पोजीशन बनाना है तो 81.90 के नीचे आप सेल की पोजीशन बना सकते हो, मतलब 82 के नीचे, मतलब 81.90 के नीचे आपको सेल की पोजीशन बनाना है। थोड़ा सा बफरिंग जरूर रख लेना। और स्टॉप लॉस आपके लिए 83.20 के स्टॉप लॉस के साथ टारगेट आपके लिए 80 का टारगेट आने वाले दिनों में डाउन साइड मिलेगा। अभी ओवरऑल ट्रेंड की बात करेंगे, अभी बहुत लोग बोलेंगे कि सर आप तो यहाँ पे सेल की अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहे हो। मैं यहाँ पे सेल की अपॉर्चुनिटी नहीं ढूंढ रहा हूँ। शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए करेक्शन तो बनता ही है और अभी भी अप ट्रेंड है। 80 के लेवल पे आता है तो आपको बाइंग की अपॉर्चुनिटी ढूंढना चाहिए। बहुत स्ट्रांग बाई है आने वाले दिनों में, फिर आपको ये ऊपर 84 डॉलर तक आपको जाते हुए देखने को मिलेगा, लेकिन लेवल आपके लिए 80 का रहेगा। और जैसे 80 का बाय होता है तो 79 के नीचे आपको स्टॉप लॉस लगा के आप ट्रेड ले सकते हो। रही बात अभी शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए कोई ट्रेड लेना चाहते हो तो नेक्स्ट यहाँ पे 12 मंथ के कॉन्ट्रैक्ट अवेलेबल है इंडियन मार्केट में। किसी भी कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर आप बाइंग कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हर कॉन्ट्रैक्ट के अंदर आपको बायर सेलर अवेलेबल मिलेंगे। थोड़ा बहुत यहाँ पे आपको वॉल्यूम की दिक्कत नेक्स्ट सिक्स मंथ में आपको फर्स्ट जो सिक्स मंथ है वहाँ पे आपको दिक्कत नहीं है, लेकिन नेक्स्ट सिक्स मंथ के जो कॉन्ट्रैक्ट है वहाँ पे थोड़ी सी वॉल्यूम की दिक्कत आ सकती है। लेकिन आप लेटेस्ट वाले जो सिक्स मंथ के कॉन्ट्रैक्ट है वो किसी में भी आप बाइंग सेलिंग कर सकते हो। रही बात बाइंग सेलिंग के लिए जीरो पॉइंट फाइव जीरो पैसा के आप बफरिंग रख के आप बाइंग एवरेजिंग स्ट्रेटजी यूज कर सकते हो। मान के चलो अभी यहाँ पे एटी टू डॉलर के आसपास चल रहा है तो एटी डॉलर पे आप फर्स्ट बाइंग कर लीजिए। नेक्स्ट बाइंग zero point five zero पैसा नीचे आता है तो वहाँ से नेक्स्ट बाइंग, वहाँ से भी आपको जीरो पॉइंट फाइव जीरो पैसा नीचे आता है वहाँ से बाइंग, और zero point next buying zero point तो जीरो पॉइंट फाइव जीरो पे नेक्स्ट बाइंग, इस तरीके से आप बाइंग करना है। तो फर्स्ट बाइंग आप यहाँ पे लेटेस्ट वाला जो कॉन्ट्रैक्ट चल रहा है वहाँ पे आप कर लीजिए। उसके बाद नेक्स्ट बाइंग आपको जीरो पॉइंट फाइव जीरो पैसा नेक्स्ट कॉन्ट्रैक्ट में कर लीजिए। तो आपको कैसे बाइंग करना है यहाँ पे वो एवरेजिंग स्ट्रेटजी कैसे यूज करना है वो भी मैं बताऊंगा। यहाँ पे एवरेजिंग स्ट्रेटजी आपको नेक्स्ट सिक्स मंथ वाले कॉन्ट्रैक्ट पे कर लेना है। तो अभी यहाँ पे नवंबर में चल रहा है तो आप क्या कर लीजिए, मई वाले कॉन्ट्रैक्ट में आप फर्स्ट बाइंग कर लीजिए, सबसे दूर वाले कॉन्ट्रैक्ट में फर्स्ट बाइंग कर लीजिए। उसके बाद वहाँ से भी 0.50 पैसा नीचे आता है तो आपको यहाँ पे अप्रैल वाले कॉन्ट्रैक्ट में आपको बाइंग करना है। अप्रैल वाले कॉन्ट्रैक्ट में बाय करने के बाद 0.50 पैसा और गिरता है तो आपको क्या करना है, मार्च वाले कॉन्ट्रैक्ट में बाय करना है। वहाँ से भी आपको गिरता है तो फरवरी पे आपको 0.50 पैसे गिरावट पे और बाय करते जाना है। जो जो बाइंग हो गया आपके बाइंग रेट से 0.50 पैसा अप जाता है तो आपको एग्जिट कर लेना है और 0.05 पैसा आपका ऊपर जाता है तो और पोजीशन आपको एग्जिट करना है। मान के चलो मई वाले कॉन्ट्रैक्ट में 0.50 पैसा आपको प्रॉफिट मिलता है परसेंटेज के हिसाब से, तो आपको प्रॉफिट तो आपको 0.50 पैसा प्रॉफिट मिलता है। तो आपके मान के चलो आप मई वाले कॉन्ट्रैक्ट में बाय करते हो, मई वाले कॉन्ट्रैक्ट में 0.50 पैसा अप जाता है तो आपको पोजीशन आपको एग्जिट कर देना है। ऐसे हर वाले कॉन्ट्रैक्ट पे आपको पोजीशन एग्जिट करते जाना है। सेम स्ट्रेटजी को फॉलो करते हुए आप रेगुलर इनकम भी आप जनरेट कर सकते हो। लेकिन ये स्ट्रेटजी मैं प्रेफर करूंगा बायर्स के लिए, ना कि सेलर्स के लिए, क्योंकि ओवरऑल ट्रेंड इसका हमेशा ऊपर ही रहता है। तो ये स्ट्रेटजी आप बाय साइड प्रेफर कर सकते हो, ना कि सेल साइड। तो यहाँ पे आपको बताने की कोशिश किया कि कौन सी स्ट्रेटजी यूज करके आप USD-INR के ऊपर अच्छा खासा प्रॉफिट गेन कर सकते हो। ये बिल्कुल सिंपल स्ट्रेटजी है, हंड्रेड परसेंट प्रॉफिटेबल स्ट्रेटजी। ये स्ट्रेटजी यूज करके आप अच्छा खासा प्रॉफिट गेन कर सकते हो। लेकिन ये स्ट्रेटजी मैं ओनली बायर्स के लिए प्रेफर करूंगा, ना कि सेलर्स के लिए। अभी जो ऑलरेडी बाय पे बैठे उनको अच्छा खासा लॉस हो रहा है, वो क्या कर सकते हो, तो अस्सी डॉलर आता है तो एक पोजीशन जरूर ऐड कर लिए। आने वाले दिनों में अस्सी डॉलर के आसपास एक पोजीशन ऐड कर लीजिए। फिर एक ब्रेकआउट देता है तो एटी फोर डॉलर के साथ आप टारगेट के लिए पोजीशन होल्ड कर सकते हो। और जो सेल साइड बैठे उनको क्या करके चलना चाहिए, जो सेल साइड बैठे हैं उनको अपनी पोजीशन होल्ड करिए। यहाँ पे 83.20 ये स्टॉप लॉस के साथ आप सेल साइड पोजीशन होल्ड करिए। आने वाले दिनों में एटी डॉलर आता है तो वहाँ पे पोजीशन आप एग्जिट कर सकते हो। और रही बात जो ऑलरेडी बाय पे बैठे हैं और वो एवरेज करना चाहते हैं एटी डॉलर एटी के पास, तो आपको यहाँ पे 79 के यहाँ पे स्टॉप लॉस के साथ आप पोजीशन अपनी एग्जिट कर सकते हो। स्टॉप लॉस आपको लगाना है, 79 के नीचे आएगा तो ये फिर बहुत बड़ा गिरावट आ सकता है, तो आपको पोजीशन फिर होल्ड नहीं करना है, अपनी पोजीशन एग्जिट कर देना है, क्योंकि इसका फिर ओवरऑल ट्रेंड क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा, फिर इसका डाउन ट्रेंड स्टार्ट हो जाएगा। तो कंप्लीट एनालिसिस मैंने आपको USD-INR के ऊपर बताने की कोशिश किया कि आने वाले दिनों में कौन से लेवल इंपॉर्टेंट रहेंगे और वो स्ट्रैटेजी बताया, वो स्ट्रैटेजी भी यूज करके आप रेगुलर इनकम भी जनरेट कर सकते हो। और रही बात आपको intraday लेवल चाहिए तो आप Telegram channel जरूर ज्वाइन करिए, वहाँ पे intraday लेवल आप मैं प्रोवाइड कराता रहता हूँ और जो इंपॉर्टेंट लेवल्स होते हैं वो भी मैं आप पे बताने की कोशिश करता हूँ। तो मिलते हैं नए वीडियो नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय।